How to start speaking English, English बोलने की शुरुआत कैसे करें। पार्ट 3 में आप सभी का स्वागत है। पार्ट 1 में मैंने आपको बताया था it seems as if structure के बारे में, और पार्ट 2 में मैंने आपको बताया था as far as I remember structure के बारे में। गाइस, अगर आपने इससे पहले की दोनों वीडियो नहीं देखी हैं, आप चाहें तो उनको जाकर देख सकते हैं और अपनी स्पोकन इंग्लिश में चार चांद लगा सकते हैं। दोनों वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इस वीडियो की शुरुआत करते हैं सेंटेंस स्ट्रक्चर नंबर 3 से। तो इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। इस वीडियो में 15 अलग अलग सेंटेंसेस मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं। बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग ये वीडियो है, तो चलिए शुरुआत करते हैं। आज की हमारी स्ट्रक्चर है कांट हेल्प, जिसका क्या मतलब है? कांट हेल्प का मतलब है unable to control, unable to control यानी कि अपने आप को रोकने में असमर्थ होना, किसी काम को करने में असमर्थ होना। एक एक करके 15 सेंटेंसेस मैं आपके साथ शेयर करूंगा ताकि ये कॉन्सेप्ट आपको बेहतरीन तरीके से समझ में आए। सबसे पहले आप लिखते हैं सब्जेक्ट, फिर आप लिखते हैं कांट हेल्प, फिर आप लिखते हैं वर्ब की आईएनजी फॉर्म यानी कि वर्ब की फोर्थ फॉर्म का प्रयोग करते हैं, और उसके बाद लास्ट में आपका आता है ऑब्जेक्टिव पार्ट। चलिए सेंटेंस की शुरुआत करते हैं। सेंटेंस नंबर 1, मैं अपने आप को आम खाने से रोक नहीं सकता। यहां पर सब्जेक्ट क्या है? मैं, क्योंकि मेरी ही तो बात हो रही है। सबसे पहले आप लिखते हैं सब्जेक्ट, उसके बाद आप लिखते हैं कांट हेल्प, उसके बाद वर्ब की आईएनजी फॉर्म और फिर ऑब्जेक्ट। तो इस सेंटेंस को आप बनाते हैं I can't help eating mango, I can't help eating mango. Eat हमारी वर्ब है यानी कि क्रिया है, और क्रिया की फोर्थ फॉर्म यानी कि आईएनजी फॉर्म का हमने प्रयोग करना है। पहले ही मैं आपको रूल में बता चुका हूं। सेंटेंस नंबर 2, मैं अपने आप को आपके बारे में सोचने से रोक नहीं सकता। I can't help thinking about you, I can't help thinking about you. यहां पर सोचना वर्ब है यानी कि क्रिया है जिसको हम बोलते हैं थिंक, इसलिए हमने इसकी आईएनजी फॉर्म का प्रयोग करा है। सेंटेंस नंबर 3, मैं अपने आप को आपको रोज फोन करने से रोक नहीं सकता। I can't help calling you every day, I can't help calling you every day. Sentence number 4, मैं अपने आप को तुमसे प्यार करने से रोक नहीं सकता। इसको आप बनाते हैं I can't help loving you, I can't help loving you. Sentence number 5, मैं अपने आप को अपनी प्रेमिका को प्यार करने से रोक नहीं सकता। इस सेंटेंस को आप ट्रांसलेट करते हैं I can't help loving my girlfriend, I can't help loving my girlfriend. Sentence number 6, मैं अपने आप को सिगरेट पीने से रोक नहीं सकता। इस सेंटेंस को आप बनाते हैं I can't help smoking, I can't help smoking. या फिर आप यहां पर इस तरह से भी कह सकते हैं I can't help smoking cigarette, I can't help smoking cigarette. दोनों सेंटेंस का सेंस एक ही है। सेंटेंस नंबर 7, मैं अपने आप को चैटिंग करने से रोक नहीं सकता। I can't help chatting. I can't help chatting. Sentence number 8, मैं अपने आप को वीडियो बनाने से रोक नहीं सकता। I can't help making videos. I can't help making videos. Sentence number 9, मैं अपने आप को इंग्लिश बोलने से रोक नहीं सकता। I can't help speaking English. I can't help speaking English. Sentence number 10, मैं अपने आप को इंग्लिश सीखने से रोक नहीं सकता। I can't help learning English. I can't help learning English. Sentence number 11, मैं अपने आप को उससे बात करने से रोक नहीं सकता। I can't help talking to her. I can't help talking to her. Sentence number 12, मैं अपने आप को english guruji की वीडियो देखने से रोक नहीं सकता। इसको आप बनाते हैं I can't help watching English Guruji video. I can't help watching English Guruji video. वह झूठ बोले बिना रह नहीं सकता। मैंने आपको स्ट्रक्चर में पहले ही बताया था, सबसे पहले आप सब्जेक्ट को लिखते हैं और यहाँ पर सब्जेक्ट है वह, क्योंकि हम किसी और की बात कर रहे हैं। इस सेंटेंस को आप बनाते हैं he can't help telling a lie. He can't help telling a lie. Sentence number 14, वह धोखा दिए बिना रह नहीं सकती। She can't help cheating. She can't help cheating. यहाँ पर लड़की है तो हमने शी का प्रयोग करा। और आज का हमारा लास्ट सेंटेंस है सेंटेंस नंबर 15, वह शराब पिए बिना रह नहीं सकता। He can't help drinking. He can't help drinking. और आप इस सेंटेंस को इस तरह से भी कह सकते हैं he can't help drinking alcohol. He can't help drinking alcohol. तो गाइस ये थी आज की सेंटेंस स्ट्रक्चर। आज की इस वीडियो में 15 सेंटेंसेस मैंने आपके साथ शेयर करे ताकि आपकी प्रैक्टिस और भी ज्यादा बेहतरीन तरीके से हो सके। जितना आप वीडियो को बार बार देखते हैं एक रूटीन में, जितना आप सुनते हैं इंग्लिश को, उतना आपकी प्रैक्टिस स्ट्रांग होती है। तो गाइस आज की इस वीडियो लेक्चर में सिर्फ इतना ही। इसी तरह से मिलते हैं नेक्स्ट लेसन में किसी इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट के साथ में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। अगर ये वीडियो लेक्चर आप सभी को पसंद आया तो इसको लाइक करिए और कम से कम अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप में शेयर करिए। जितना आप लाइक शेयर करते हैं उतना हमें मोटिवेशन मिलता है कि हम और भी ज्यादा बेहतरीन वीडियो लेकर आए। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेसन में इसी तरह से किसी इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट के साथ में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। Happy learning.